Welcome to the Tar Education friends. Target allrounder के tar education में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 2 फरवरी 2022। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो आपको आपके सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ये सभी Extra Facts जो आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का PDF आप tar education की इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और tar education की वेबसाइट से विजिट करके डाउनलोड कर सकते हैं। सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो वेबसाइट पर और इन सभी प्लेटफॉर्म से जरूर जुड़ें, वहां अन्य अब बहुत कुछ आपको प्राप्त होंगे। दोस्तों प्रश्न हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ऑप्शंस भी हिंदी इंग्लिश दोनों में है। आपसे आग्रह है कि क्लास को अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और क्लास परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ Video को लाइक कर देंगे। अपना कुछ सेकेंड्स देकर अपना इस क्लास को, सेशन को अपनी जहां तक पहुंच है, ग्रुप्स हैं, वहां जरूर शेयर कर दें। आपके कुछ सेकेंड से tar education का बहुत बड़ा सहयोग होगा। और चैनल पर नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन भी दबा दें। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का क्लास। पहला प्रश्न है, Where has India's first geopark been announced recently by the Geological Survey of India GSI? हाल ही में Geological Survey of India GSI के द्वारा कहां भारत का पहला जियो पार्क स्थापित करने का घोषणा किया गया है? तो इसका सही जवाब है जबलपुर। जबलपुर कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश के, देखिए इसके बारे में और जानते हैं। मध्य प्रदेश के जबलपुर में नर्मदा नर्मदा नदी के तट पर लम्हेता एक गांव है, वहीं पे भारत का पहला जियो पार्क स्थापित करने का घोषणा किया गया है। क्या होता है जियो पार्क? तो देखिए, एक यूनेस्को निर्दिष्ट क्षेत्र जिसमें विशेष भौगोलिक भूवैज्ञानिक महत्व के एक या एक से अधिक स्थल है, जिसका उद्देश्य भूवैज्ञानिक विरासत को संरक्षित करना, इसके बारे में लोगों तक पहुंचाना, बताना, आमतौर पर पर्यटन के माध्यम से। लोग वहाँ टूरिस्ट बनकर जाते हैं और उसकी पहचान, उसकी खासियत ये देखने का मौका मिलता है। तो ये है मध्य प्रदेश में जबलपुर में लम्हेता गांव, यहीं पे भारत का पहला जियो पार्क स्थापित होगा, घोषणा हुआ है। तो मध्य प्रदेश के बारे में देखते हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं और राज्यपाल मंगू भाई छगन भाई पटेल हैं। आइए ऑप्शन से हम लोग इसी तरह का देखते हैं, जिस तरह का ये प्रश्न था सेम उसी बेस्ड हाल फिलहाल के कुछ न्यूज से ऑप्शन से अपडेट कराया जाएगा आपको। देखिए, हैदराबाद ये न्यूज में क्यों रहा है? तो हाल ही में भारत के पहले कोयला से मेथनॉल संयंत्र का उद्घाटन कहाँ हुआ है? ये हैदराबाद में हुआ है, तेलंगाना के हैदराबाद में। तेलंगाना की राजधानी ही है हैदराबाद। और तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन हैं? के चंद्रशेखर राव हैं। और वहाँ के राज्यपाल कौन हैं? अनुसुईया उइके। ये सब आप डिटेल्स याद रखिएगा। वाराणसी की न्यूज में है तो भारत में रोपवे सेवा शुरू करने वाला कौन पहला शहर बन गया है? तो ये बना है वाराणसी। रोपवे वो होता है जैसे एक, एक खंभा होता है, यहाँ से तार के माध्यम से झूला पर ये जो जाया जाता है, ये होता है रोपवे सेवा। ये ऐसा सेवा शुरू करने वाला अर्थात रोपवे, जिसको रुकिए हिंदी में मैं लिख देता हूँ, रोपवे, रोपवे सेवा शुरू करने वाला पहला शहर कौन बन गया है? वाराणसी। उत्तर प्रदेश का वाराणसी रोपवे सेवा शुरू करने वाला पहला शहर बन गया है। उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ है? तो लखनऊ है। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं। और राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। ये सब फैक्ट्स याद रखिएगा। चलिए कोची की न्यूज में रहा है तो भारत का पहला वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट कहाँ शुरू किया गया है? तो ये केरल के कोची शहर में भारत का पहला वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट शुरू किया गया है केरल की कोची में। केरल में ये कोची शिपयार्ड लिमिटेड जो है उसी के द्वारा एक निर्मित है मुजरिस नाम से इलेक्ट्रिक बोट, और उसी का उद्घाटन यहाँ पे हुआ है। तो बस इतना याद रखिएगा, भारत का पहला वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट शुरू किया गया है कहाँ पे? तो कोची में। तो ये सभी फैक्ट्स पहले प्रश्न से आप याद रखेंगे। उम्मीद करता हूँ परीक्षा उपयोगी आपको लगे होंगे। दूसरा प्रश्न है, where has Torgya Utsav been celebrated recently? हाल ही में कहाँ तोरग्या उत्सव मनाया गया है? सही जवाब है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के तवांग मठ में मोनपा आदिवासी समुदाय के द्वारा प्रत्येक वर्ष, प्रत्येक तीन वर्ष पर ये तोरग्या उत्सव मनाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश के बारे में देखिए, इस राज्य का स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में, राजधानी ईटानगर है और मुख्यमंत्री पेमा खांडू हैं और राज्यपाल बी डी मिश्रा हैं। आइए ऑप्शन से अब कुछ हम लोग ये इसी तरह का उत्सव हाल फिलहाल में न्यूज में जो रहा है लेटेस्ट वो देखते हैं। ऐसे उत्सव तो बहुत सारे हैं अपने देश में, तो हाल फिलहाल में जो है जो आपके परीक्षा के पार्ट बन सकते हैं उसकी चर्चा हम इस ऑप्शन से करेंगे। त्रिपुरा की न्यूज में है तो वहाँ पे हाल ही में चौवालीसवां, इसको मैं हिंदी में ही लिखता हूँ, चौवालीसवां कोक बोरोक, कोक बोरोक, कोक बोरोक उत्सव दिवस ये मनाया गया है। कहाँ पे? तो ये मनाया गया है त्रिपुरा में। क्या है ये चौवालीसवां कोक बोरोक दिवस? तो ये त्रिपुरा राज्य में प्रचलित एक भाषा है, इसको जिसकी पहचान बनाए रखने के लिए प्रत्येक वर्ष कोक बोरोक दिवस मनाया जाता है। तो याद रखिएगा, त्रिपुरा की राजधानी कहाँ है? अगरतला है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन है? विप्लव कुमार, विप्लव कुमार देव हैं। और त्रिपुरा के राज्यपाल कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य।
सत्यदेव नारायण आर्य राज्यपाल हैं। चलिए सिक्किम की न्यूज में है तो हाल ही में सिक्किम में लुसुंग उत्सव या नामसुंग उत्सव, दोनों को लिख देता हूं मैं हिंदी में, लुसुंग या नामसुंग, नामसुंग, लुसुंग या नामसुंग उत्सव कहाँ मनाया गया है? तो ये सिक्किम में मनाया गया है। सिक्किम राज्य में खेतीबाड़ी की शुरुआती मौसम का जश्न मनाने के लिए ये लुसुंग या नामसुंग उत्सव प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। सिक्किम की राजधानी कहाँ है? गंगटोक है। सिक्किम के मुख्यमंत्री कौन है? प्रेम सिंह तमांग हैं। और सिक्किम के राज्यपाल कौन है? गंगा प्रसाद। ये सब फैक्ट्स आप याद रखिएगा। मणिपुर क्यों न्यूज में रहा है? तो मणिपुर में हाल ही में Kachai lemon festival, Kachai lemon festival अभी मनाया गया है। ये कहाँ पे? तो मणिपुर में। ये कचाई लेमन फेस्टिवल इसलिए मनाया जाता है क्योंकि एक खास तरह का ये लेमन है, नींबू है, जो मणिपुर के उखरूल जिला में बहुत व्यापक रूप में इसकी पैदावार होती है और इस कचाई नींबू को जीआई टैग भी मिल चुका है। जीआई टैग क्या होता है? जीआई टैग उस प्रोडक्ट को, उत्पाद को मिलता है जो किसी खास जगह पर और खास किस्म का होता है। जैसे ये कचाई नींबू है तो वो मणिपुर में आ, हो रहा है और वो खास किस्म है जो अन्य जगहों पर उस तरह का किस्म नहीं पाया जाएगा और उस तरह का क्वालिटी नहीं पाया जाएगा। तो जो कोई भी प्रोडक्ट किसी खास जगह पे खास गुण वाला होता है, क्वालिटी वाला होता है, तो उसको एक जीआई टैग दिया जाता है, अर्थात भौगोलिक संकेतक, जियोग्राफिकल इंडिकेशन ये दिया जाता है। तो इसे वो भी मिला है। तो बस इतना याद रखना है, कचाई लेमन फेस्टिवल मनाया गया है मणिपुर में। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है। मणिपुर के राज्य की स्थापना 21 जनवरी 1972 में, और मुख्यमंत्री वहाँ पे कौन है? एन बीरेन सिंह है। और मणिपुर के राज्यपाल कौन है? ला गणेशन। ये सब फैक्ट्स आप याद रखेंगे दूसरे प्रश्न से। चलिए दोस्तों, आज दो ही प्रश्न एमसीक्यूज करेंगे, बाकी बहुत सारे क्वेश्चन अभी लिस्टेड हैं अच्छे अच्छे जो एग्जाम्स के जरूर पार्ट बनेंगे, उसको हम लोग देखते हैं, क्योंकि आज भी मुझे थोड़ा एक जगह निकलना है दोस्तों, कई दिनों से समय अपने हिसाब से नहीं चल रहा है। चलिए यहाँ से प्रश्न एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ हम लोग देखते हैं फटाफट। हाल ही में additional solicitor general of India का निधन हुआ है, उनका नाम क्या है? तो रुपिंदर सिंह सूरी, इनका हाल ही में निधन हो गया है, जो additional solicitor general of India, Bharat के एडिशनल सॉलिसिटर जनरल भी थे। इनके बारे में देखते हैं। दो हज़ार जून 2020 में उनको इस पद पर नियुक्त किया गया था। वे सुप्रीम कोर्ट के बार एसोसिएशन के प्रमुख भी के रूप में भी सेवा दे चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के बारे में देख लीजिए। सुप्रीम कोर्ट के अभी मुख्य न्यायाधीश कौन है? एन वी रमन्ना है। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 26 जनवरी 1950 में। वर्तमान में भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? 25 उच्च न्यायालय हैं। और ये 25वां जो उच्च न्यायालय है आंध्र प्रदेश के अमरावती में स्थापित किया गया है। जब आंध्र प्रदेश से तेलंगाना राज्य एक नया बनाया गया था अलग करके, तो ये 25वां राज्य उच्च न्यायालय आंध्र प्रदेश की अमरावती अमरावती में स्थापित किया गया। तो ये सब फैक्ट्स याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे World Games Athlete of the Year 2021 चुना गया है? तो ये पी आर श्रीजेश को चुना गया है और ये सब चुने जाने वाले पहले भारतीय पुरुष बन गए हैं और दूसरे भारतीय खिलाड़ी। कहने का मतलब है ये World Games Athlete of the Year चुने जाने वाले पहले पुरुष के रूप में देखा जाए तो पहले भारतीय पुरुष हैं और इंडियन के रूप में देखा जाए तो ये दूसरे भारतीय खिलाड़ी हो गए, क्योंकि इनसे पहले हॉकी खिलाड़ी जो रानी रामपाल हैं इनको ये World Games Athlete of the Year चुना जा चुका है। तो ये सब फैक्ट्स आप याद रखेंगे। देखिए जो भी आप पॉइंट्स मैं दे रहा हूँ उसको आप समझ सकते हैं कितने महत्वपूर्ण है और समय की बर्बादी के लिए नहीं, बस वो आपके लिए कितना खास है चुनकर लाया जाता है। उम्मीद करता हूँ, चलिए उम्मीद करता हूँ मतलब <laughs> यहाँ तक आप लोगों को क्लास पसंद आए होंगे। आया है तो ज़रूर अभी लाइक कर दें, लास्ट में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट है, केंद्रीय वित्त मंत्री के द्वारा जारी आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वित्त वर्ष 22-23 में भारत का विकास दर कितना प्रतिशत का अनुमान लगाया गया है? तो 8 से साढ़े आठ परसेंट विकास दर, जीडीपी विकास दर भारत का अनुमान लगाया गया है। जबकि ये वित्त वर्ष 21-22 में ये तो रहा आपको 22-23 का ये था, ये 22-23 के लिए इतना अनुमान लगाया गया है एट आठ से साढ़े आठ परसेंट। और वर्तमान की बात करें 2021-22 में तो इस समय अभी वित्त वर्ष तो चल रहा है तो ये 9.2 परसेंट का अनुमान लगाया गया है। ये जो इस बार आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस जारी किया गया है, इसका विषय था, थीम था एगाइल अप्रोच, अगाइल अप्रोच अर्थात चुस्त दृष्टिकोण। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किस देश ने अपना पहला योगा उत्सव मनाया है? ये मनाया है सऊदी अरब ने। सऊदी अरब के द्वारा अपना पहला योगा उत्सव का आयोजन सऊदी अरब के जेदाह में किया गया है। और सऊदी अरब अपने देश में योगा को बढ़ावा देने के लिए अपने देश भारत के साथ समझौता भी किया है, क्योंकि योगा पूरे विश्व स्तर पर मनाया जाता है 21 जून को, वो अपने देश भारत का ही then है जो यूएन में इस प्रस्ताव को रखा था। सऊदी अरब का राजधानी सऊदी सॉरी रियाद है और करेंसी वहाँ पे सऊदी रियाल चलता है। नेक्स्ट है, हाल ही में online gaming company games twenty four into seven ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ऋतिक रोशन को। ये गेम ऐप उतना महत्वपूर्ण नहीं था, लेकिन ये जो बने हैं शख्स वो महत्वपूर्ण थे, इसलिए ये प्रश्न आपके लिए आगे बन सकता है। तो बॉलीवुड अभिनेता ऋतिक रोशन को गेम 24/7 ये गेमिंग कंपनी है, इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट है, हाल ही में आईपीएल की कौन सी टीम भारत की पहली यूनिकॉर्न स्पोर्ट्स एंटरप्राइज बन गया है? तो ये बना है CSK, CSK Chennai Super Kings.
देखिए, चेन्नई सुपर किंग्स 7,600 करोड़ मार्केट शेयर के साथ भारत का भारत की पहली यूनिकॉर्न स्पोर्ट्स एंटरप्राइज बन गए हैं। और आईपीएल के इतिहास में बात करें चेन्नई सुपर किंग के बारे में तो ये चार बार फाइनल मुकाबला जीतकर दूसरी सबसे बड़ी टीम, सफल टीम रही है। तो पहली कौन है? तो वो है एमआई, मुंबई इंडियंस, जिसके कैप्टन रोहित शर्मा किया करते हैं। ये कुल पांच बार फाइनल मैच जीती है और चेन्नई सुपर किंग चार बार जीतकर दूसरी सबसे सफल टीम रही है। और चेन्नई सुपर किंग आईपीएल 2021 की बात करें तो उसमें चेन्नई सुपर किंग्स ने ही कोलकाता नाइट राइडर्स को हराकर इस बार फाइनल जीता है, ये आप याद रख सकते हैं अलग से। और चेन्नई सुपर किंग टीम के कप्तान कौन है? महेंद्र सिंह धोनी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किसने भारतीय सेना के नए उप प्रमुख का पदभार ग्रहण कर लिया है? इसकी घोषणा कई दिन पहले हुआ था, हम लोग क्लास में इसको चर्चा कर चुके थे, लेकिन अब वो पदभार ग्रहण किए हैं, पुनः न्यूज में आया है, तो हो सकता है सभी जगह दिखाया जाए, हम ना दिखाएं तो आपका ये प्रश्न छूट गया है, इसलिए लाना पड़ा। तो नए उप प्रमुख भारतीय सेना के कौन शपथ ये पद ग्रहण कर लिए हैं? तो लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे ये नए सेना उप प्रमुख बने हैं। चलिए कुछ महत्वपूर्ण ये पॉइंट देख लेते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ये पोस्ट अभी खाली है। जनरल बिपिन रावत जो भारत के सबसे पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, उनका हेलीकॉप्टर क्रैश में 8 दिसंबर 2021 को पिछले महीनों में उसी में देहांत हो गया, तब से ये पोस्ट खाली है। लेकिन चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का एक कमेटी होता है, तो उसके उस कमेटी के हेड बनाए गए हैं। ये जो है आपको अभी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है? भारतीय वायुसेना, सॉरी भारतीय सेना प्रमुख कौन है? मनोज मुकुंद नरवणे हैं, और इन्हीं को अलग से इसके chief of defence staff committee के अध्यक्ष भी बनाया गया है। तो कुछ लोग इन्हीं को समझते हैं कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हो गए हैं, लेकिन वैसा बात नहीं है। क्या है मैंने आपको यहाँ बता दिया। चलिए, इंडियन एयरफोर्स प्रमुख अभी कौन है? चीफ ऑफ एयरफोर्स, तो ये हैं विवेक राम चौधरी, इनके पहले आर के एस भदौरिया थे। चलिए, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ भारतीय नौसेना प्रमुख कौन है? एडमिरल आर हरि कुमार, इनके पहले करमवीर सिंह थे। ये सब फैक्ट्स आप याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? तो ये इस बार अपना छियालीसवां स्थापना दिवस मनाया है इंडियन कोस्ट गार्ड ने, भारतीय तटरक्षक बल ने, क्योंकि इसी दिन एक फरवरी 1977 को इसका स्थापना हुआ था, जिसके स्थापना वर्ष की खुशी में प्रत्येक वर्ष एक फरवरी को ये भारतीय तटरक्षक बल दिवस मनाया जाता है। इसके बारे में कुछ और बात जाने तो देखिए, अपना भारतीय तटरक्षक बल जो है विश्व का चौथा सबसे बड़ा तटरक्षक बल है, शक्तिशाली है। और ये क्या करता है तो नाम से ही स्पष्ट है, कोस्ट गार्ड समुद्री क्षेत्रों को सुरक्षित करने का महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है भारत के लिए। चलिए, इसका स्थापना है जैसे कि हम लोगों ने समझा एक अप्रैल 1977 में, और आईसीजी डे वही है इंडियन कोस्ट गार्ड डे एक फरवरी को जो मनाया जा रहा है, इस बार छियालीसवां है।
और महानिदेशक इसके वी एस पठनिया हैं, चौबीसवें हैं, बहुत हाल ही में बने हैं इधर। मुख्यालय इसका कहाँ है? नई दिल्ली है। नेक्स्ट, हाल ही में Bharat steel Tata steel chess championship 2022 किसने जीता है? ये मैग्नस मैग्नस कार्लसन। कहाँ के हैं? तो ये नॉर्वे के हैं, विश्व के नंबर वन चेस चैंपियन हैं, खिलाड़ी हैं मैग्नस कार्लसन। इन्होंने अमेरिकन इटालियन एक खिलाड़ी हैं फैबियानो कारुआना, इन्हीं को हराकर टाटा स्टील चेस चैंपियनशिप 2022 जीत लिया है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, रक्षा मंत्रालय के द्वारा किस योजना के तहत दवाओं की होम डिलीवरी शुरू किया गया है? तो ये योजना है सेहत। केंद्रीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह इस योजना को पिछले वर्ष मई 2021 में ही शुरू किया था और अब इसे 1 फरवरी 2022 से दवाओं की होम डिलीवरी भी शुरू कर दी गई है। केंद्रीय रक्षा मंत्री ऊपर में भी हम लोग ने देखा श्री राजनाथ सिंह है। तो सेहत योजना है, इसके तहत ये दवाओं की होम डिलीवरी शुरू की गई है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में जाने माने अमेरिकन मॉडल और मिस यूएसए 2019 रह चुकी, ये इनका निधन हो गया है। क्या नाम है इनका? तो ये चेसली क्रिस्ट, इनका तीस वर्षीय थी। ये ऐसे तो ये साठ मंजिला इमारत से ऊपर से इनको ये गिर चुकी हैं और पता नहीं इसका कारण क्या रहा है। न्यूज में बस मैं इतना ही देखा। अब सुसाइड है या इनका उनको मारा गया है, क्या भी है जो भी है, लेकिन इनका ये थी अमेरिकन मॉडल थी जानी मानी और मिस यूएसए 2019 भी रह चुकी थी, इनका अब निधन हो गया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। हाल ही में क्रिकेटर बेन कपूर ने अंतर्राष्ट्रीय कपूर नहीं कूपर, फिर से सुन लीजिए, बेन कूपर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा इन्होंने किया है। वो किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये नीदरलैंड्स के खिलाड़ी हैं। कुछ दिन ऑस्ट्रेलिया के लिए भी खेले थे। तो उनतीस वर्षीय बेन कूपर अब ये अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिए हैं। बस ये याद रखना है, नीदरलैंड के हैं बेन कूपर, क्रिकेट खेल से संबंधित हैं। नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम है, मुद्रा यूरो चलता है। मार्क रूटे वहाँ के प्रधानमंत्री हैं। क्रिकेट से बात हुई है तो आईसीसी के बारे में देख लीजिए। आईसीसी ये जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल का आयोजन यही कराता है। आईसीसी अर्थात international cricket council, headquarter Dubai, UAE के का शहर है वहाँ पे। और स्थापना 15 जून 1909 में। चेयरमैन ग्रेग बार्कले हैं और सीईओ जियोफ एलार्डिस, ये भी नए बने हैं लोग, ये सब याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं। हाल ही में जारी पुस्तक फियरलेस गवर्नेंस किसके द्वारा लिखा गया है? इस प्रश्न को मैं कल ही के क्लास में करा चुका हूं, तो उम्मीद करता हूं अब तक याद होगा आप लोग को। इसका जवाब कमेंट में अवश्य करें। अन्य चलिए तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का क्लास आप लोग को परीक्षा उपयोगी लगी होंगी। यदि हाँ तो प्लीज़ Video को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कुछ सेकंड्स देकर tar education का सहयोग कर दें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे सभी क्लास के नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपको कुछ नहीं करना, बस लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए good bye, all the best.